rajasthan में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग ने एएनएम यानी कि महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की यहाँ पर जो कक्षा बारह के बाद में जो डिप्लोमा कोर्स होता है, दो साल का जो कोर्स होता है, उसके लिए जो एडमिशन वो एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि यदि आप लोग भी एएनएम का कोर्स करना चाहते हैं तो आप लोग किस प्रकार से एएनएम का कोर्स कर सकते हैं, इसका फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हैं, इसकी योग्यता क्या है, फीस क्या है, फॉर्म कहाँ जमा करवाना है, सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएगी। ये जो कोर्स है ये कोर्स सिर्फ महिलाओं के लिए होता है, सिर्फ लेडीज इसके लिए इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकती हैं। जो जेंट्स है, जो पुरुष हैं, वो इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकता, यानी कि उनके लिए एएनएम का कोर्स नहीं होता है। ओनली फॉर लेडीज़ के लिए एएनएम का कोर्स होता है। इससे पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि एएनएम से संबंधित आगे आने वाली जो भी अपडेट है वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो देखिए ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके सामने दिखाई दे रहा होगा। जो महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो प्रशिक्षण है वो सबसे पहले मैं बताता हूँ केवल सिर्फ महिलाओं के लिए होता है और इसकी जो कोर्स की जो अवधि है वो दो साल के लिए होती है और छः माह की इनकी इंटर्नशिप होती है। देखिए ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरे जाएंगे, इसमें सिर्फ ऑफलाइन फॉर्म आप लोगों को भरना है। इसके ऑफलाइन फॉर्म भरे जाएंगे एक दिसंबर दो हज़ार तेईस से इसके ऑफलाइन फॉर्म होना शुरू हो चुके हैं और बीस दिसंबर तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। तो इस बीच में आप लोगों को ऑफलाइन फॉर्म भरकर आप लोगों को जमा करवाना है। तो सबसे पहले शैक्षिक योग्यता की बात कर लेते हैं। शैक्षिक योग्यता का मतलब आप लोगों के पास में कक्षा बारह उत्तीर्ण होना चाहिए, यानी कि सीनियर सेकेंडरी परीक्षा आप लोगों के पास में उत्तीर्ण की होनी चाहिए। दूसरी बात बताते हैं प्रशिक्षण की अवधि कितने साल का होगा, ये होगा आप लोगों को दो साल यानी अठारह माह और प्लस छः माह की इंटर्नशिप होगी। आयु की बात कर लेते हैं, आयु कम से कम सत्ताईस वर्ष होनी चाहिए और अधिक से अधिक चौंतीस वर्ष की जो महिला है वो इस कोर्स को कर सकती है। जो S C S T O B C को हो उसको पाँच साल की जो नियम के अनुसार छूट मिलती है वो छूट यहाँ पर वो ले सकते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट बात है चयन प्रक्रिया, यानी कि आप लोगों को सिलेक्शन किस प्रकार से होगा। या सिलेक्शन होगा आप लोगों को सबसे पहले यदि आप लोग rajasthan के मूल निवासी हैं तो आप लोगों को पहले प्राथमिकता दी जाएगी और इसके लिए आप लोगों को मूल निवास प्रमाण पत्र लगाना होगा। इसके बाद देखिए कक्षा बारह के आप लोगों को जितने भी मार्क्स होंगे उस मार्क्स के आधार पर आप लोगों को परीक्षा के जो प्राप्तांक है उसके आधार पर जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी है वो पूर्णतः मेरिट लिस्ट बनाएगा और जो मेरिट लिस्ट बनेगी वो जिलेवार बनेगी, यानी कि हर जिले की अलग अलग मेरिट लिस्ट बनेगी। अजमेर की अलग बनेगी, जयपुर की अलग बनेगी, जोधपुर की अलग बनेगी। इसी प्रकार सभी जिलों की अलग अलग मेरिट लिस्ट बनेगी और श्रेणीवार मेरिट सूचियाँ बनेगी, यानी कि S C S T O B C general की यहाँ पर अलग अलग प्रकार से मेरिट लिस्ट बनी जाएगी। यानी कि इसमें किसी प्रकार का एडमिशन के लिए कोई एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्ट मेरिट बेस के आधार पर आधार पर आप लोगों का सिलेक्शन होगा, आपको एडमिशन होगा एएनएम के कोर्स के अंदर। इसमें किसी प्रकार का भी एग्जाम नहीं होगा। मेरिट लिस्ट आप लोगों को ऑनलाइन मिल सकती है और यदि ये मेरिट लिस्ट ऑनलाइन जारी नहीं करते हैं तो आप लोग जिस जिस जगह पर आप लोगों ने जिस जिले में आपने फॉर्म जमा करवाया है वो फॉर्म के जो कार्यालय है, चिकित्सा विभाग का कार्यालय, वहाँ पर बाहर चिपका कर दी जाएगी, यानी कि वहाँ पर बाहर चिपका दी जाएगी। तो वहाँ से आप लोग अपना मेरिट लिस्ट पता कर सकते हैं कि मेरा नाम आया है कि नहीं आया है। उसके बाद यदि आप लोगों का सिलेक्शन हो जाता है तो जो संबंधित प्रशिक्षण केंद्र है जहां पर आपका सिलेक्शन होगा जिस कॉलेज में, वहां पर आपके सारे डॉक्यूमेंट जमा हो जाएंगे और आप लोगों के डॉक्यूमेंट की जांच होगी। यदि सारे डॉक्यूमेंट सही पाए जाते हैं तो आप लोगों को आगे कोर्स करने दिया जाएगा, नहीं तो आप लोगों को वहाँ से बाहर निकाल दिया जाएगा। अब सीटें मैं आप लोगों को बताता हूँ, पूरे राजस्थान के अंदर 1650 सीटें हैं। तो अलग अलग जिलों में अलग अलग सीटें हैं, वो किस जिले में कितनी सीटें अभी मैं आपको आगे यहाँ पर आगे बताने वाला हूँ। इससे बात इससे पहले मैं आप लोगों को एक महत्वपूर्ण सूचना और बता देता हूँ कि आप लोगों को फॉर्म कहाँ पर जमा कराना होगा। देखिए, आवेदन पत्र किस पते पर भेजना होगा। अभी एक ऑफलाइन फॉर्म मैं आप लोगों को बताऊँगा वीडियो में किस प्रकार से आप लोगों को भरना है, और उस फॉर्म का जो लिंक है वो नीचे मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। उस पर क्लिक कर आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हो, उसका प्रिंट आउट ले सकते हो। तो आपको फॉर्म कहाँ जमा करवाना है, तो फॉर्म आपको जहाँ जमा करवाना है जिस जिले में आप लोग फॉर्म भरना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए आप लोग अजमेर जिले के रहने वाले हैं, तो अजमेर जिले के अंदर मुख्य चिकित्सा अधिकारी, मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी का कार्यालय होगा। उस कार्यालय में जाकर आप लोग 20 दिसंबर से पहले पहले शाम की छः बजे तक आप लोग उस फॉर्म को जमा करवा सकते हैं। चाहे तो आप लोग खुद वहाँ जाकर जमा करवा सकते हैं, चाहे रजिस्टर्ड डाक, चाहे स्पीड पोस्ट या फिर साधारण डाक से भी आप लोग वहाँ पर जमा करवा सकते हैं। और उस फॉर्म भरने के साथ में सारे डॉक्यूमेंट आप लोगों को लगाने, कक्षा दस के मार्कशीट, बारह के मार्कशीट, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, और भी यदि किसी प्रकार का आपके पास में कोई डॉक्यूमेंट है तो आप लोग यहाँ पर लगा सकते हैं। जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ये भी आप लोग इस फॉर्म के साथ में लगा सकते हैं। इस फॉर्म के साथ में आप लोगों को मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी के नाम से बीस रुपये का जो पोस्टल ऑर्डर है वो पोस्टल ऑर्डर आप लोगों को लगाना होगा। और ध्यान दीजिए यहाँ पर एससी और एसटी जो अनुसूचित जाति के जो जन जनजाति के जो विद्यार्थी है उनके लिए बीस रुपये का पोस्टल ऑर्डर नहीं लगाना है, उनके लिए फॉर्म फ्री है। तो आप लोगों को फॉर्म आप लोगों के जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी के पास में फॉर्म को जमा करवाना है। आप चाहो तो फॉर्म दो जिलों से भी लगा सकते हो, चाहे तीन से भी लगा सकते हो, कितने भी जिलों से आप लोग फॉर्म लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप अजमेर के रह, रहने वाले हैं, लेकिन आप लोग अभी जयपुर में रह रहे हैं तो आप लोग जयपुर में भी फॉर्म लगा सकते हैं, अजमेर में भी फॉर्म लगा सकते हैं। जिस जगह आप लोगों का सिलेक्शन हो जाता है उस जगह पर जाकर आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। फॉर्म किस प्रकार से भरना है इससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए कि, किस जिले में कितने यहाँ पर सीटें हैं। देखिए अजमेर में साठ सीटें है, भीलवाड़ा में पैंतालीस है, टोंक में भी पैंतालीस है, नागौर में पैंतालीस है, बीकानेर में साठ है। तो इस प्रकार के हर जिले में अलग अलग यहाँ पर पोस्ट दी गई है। आप लोग इस लिस्ट को देख लीजिएगा कि आप लोग किस जिले से फॉर्म भरना चाह रहे हैं। तो ये लिस्ट आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं फॉर्म की। देखिए ये ऑफिशियल फॉर्म है महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए सत्र तेईस चौबीस के लिए। तो ये जो फॉर्म है इस फॉर्म का आप लोगों को प्रिंट आउट निकाल लेना है। मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसका प्रिंट आउट निकालने के बाद में आप लोग यहाँ पर फोटो लगा दीजिएगा और फोटो के साथ में आप लोगों को सिग्नेचर भी करने हैं फोटो के ऊपर। दूसरी बात है, यहाँ पर बिल्कुल सिंपल सा फॉर्म है। कक्षा बारह के अंदर बोर्ड का नाम लिख देना है, किस बोर्ड से आप लोगों ने कक्षा बारह पास करी है, अजमेर बोर्ड से करी तो राजस्थान अजमेर बोर्ड लिख दीजिएगा। उत्तीर्ण करने का वर्ष लिखना है, रोल नंबर कितने हैं, पूर्णांक कितने हैं, कुल कितने नंबर का पेपर हुआ था, उसमें से कितने आप लोगों को प्राप्त हुए और कितने परसेंटेज है। उसके बाद आप लोगों को जो भी आप लोगों की जाति है उसके आप लोगों को यहाँ पर टिक लगा देना है। क्या आप निःशक्त जन हैं एक पैर से, यदि आप लोग विकलांग हैं तो आप लोग हाँ नाम में जवाब दे सकते हैं। क्या जो महिलाएं हैं वो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, हाँ नाम में आप लोग यहाँ पर जवाब देना है, है तो है, नहीं तो आप लोगों को नहीं पर टिक कर देना है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है या नहीं है आप लोग उसको भर लीजिएगा। क्या मिलिट्री पैरामिलिट्री पुलिस मृतक कार्मिकों की विधवा महिलाएं हैं तो आप लोग हाँ नाम है जवाब आप लोगों को यहाँ पर देना है। आवेदन शुल्क का विवरण आप लोगों को यहाँ पर देना है, पोस्टल ऑर्डर नंबर लिखना है, दिनांक लिखनी है और राशि लिखनी है आप लोगों को बीस रुपये। उसके बाद आप लोगों का अपना नाम लिखना है, फिर कैपिटल अंग्रेजी में नाम लिखना है, फिर पिता का नाम हिंदी में लिखना है, अंग्रेजी में लिखना है, पति का नाम है तो लिखना है, वरना आप इसको खाली छोड़ देना है। आप लोग यहाँ पर अपनी जन्मतिथि लिख दीजिएगा। इकतीस बारह दो हज़ार तेईस को आप कितने वर्ष माह और दिन के हो रहे हैं वहाँ यहाँ आप लोग लिख देना है। फ़ोन नंबर मोबाइल नंबर लिख दीजिएगा और डाक का पता आप लोग अपना जो एड्रेस वो एड्रेस लिख देना है और यहाँ पर आपको नीचे सिग्नेचर कर दीजिएगा। उसके बाद में यदि कोई आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है या फिर चतुर्थ श्रेणी कार्यकर्ता कर्मचारी हैं तो उनके लिए ये फॉर्म भरा जाएगा। बाकी जो दूसरे जो विद्यार्थी जो कक्षा बारह पास कर कर इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं उनके उनको ये फॉर्म नहीं भरना है। फिर ये घोषणा पत्र है, ये घोषणा पत्र आप लोगों को भर दीजिएगा। आपका नाम लिखना है, पिता का नाम है आप लोगों को लिखना है और यहाँ पर आपको साइन कर देना है, दिनांक स्थान लिख दीजिएगा। अब देखिए सत्य प्रतिलिपि का विवरण आप लोगों को यहाँ पर लगाना है, यानी कि सारे डॉक्यूमेंट इस फॉर्म के साथ में आप लोगों को लगाना है। तो जो भी महिलाएं, जो भी लेडीज़ हैं, जो छात्राएं हैं, वो यदि एएनएम का कोर्स करना चाहती हैं तो वो 20 दिसंबर से पहले पहले अपना जो फॉर्म है ये ऑफलाइन फॉर्म भरकर आप लोग संबंधित जिले के जो जो चिकित्सा अधिकारी का जो कार्यालय है वहाँ पर जाकर आप लोग उस फॉर्म को जमा करवा सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना और यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि एएनएम से संबंधित आगे आने वाली जो भी अपडेट है वो सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे।